नमस्ते, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Male Infertility और Semen Analysis के बारे में कि आखिर Male Infertility किन कारणों से होती है, हमें Semen Analysis में कौन से कौन से फैक्टर्स को देखना चाहिए और उसके अलावा Ayurvedic Treatment क्या हो सकती है। तो हम शुरू करते हैं Male Infertility के टॉपिक से। जब किसी भी कपल को शादी के एक साल बाद तक प्रेगनेंसी नहीं हो पाती, तब ऐसे कपल्स में जब कोई भी बेसिक टेस्ट करवाए जाते हैं तो उनमें हस्बैंड का जो पहला टेस्ट कराया जाता है वो Semen Analysis कराया जाता है। Semen Analysis कराने के बाद में सबसे पहले जो चीज़ देखी जाती है वो स्पर्म काउंट और मोटिलिटी। मतलब बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि हमें Semen Analysis में देखने होते हैं, उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट चेंजेस आती हैं, लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट या जो मेनली देखने वाले फैक्टर्स होते हैं वो काउंट और मोटिलिटी होती है। सबसे पहले ये देखते हैं, अगर ये ठीक है उसके बाद में बाकी सारे फैक्टर्स को भी हम देखते हैं और उसके अकॉर्डिंगली फिर ट्रीटमेंट आगे प्लान की जाती है। स्पर्म काउंट, आजकल की जो हमारी लाइफस्टाइल हो गई है उसकी वजह से स्पर्म काउंट काफ़ी हैम्पर्ड रहती है और काफ़ी कम भी आती है पेशेंट्स की। यंग यंग एज में पेशेंट्स आते हैं तो भी काफ़ी कॉम्प्रोमाइज्ड होती हैं स्पर्म काउंट्स, लेकिन फिर भी एक नॉर्मल प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए एटलीस्ट 50 मिलियन तक, अ, 40 टू 50 मिलियन तक स्पर्म काउंट्स अगर होती है तो नॉर्मल प्रेगनेंसी में दिक्कत नहीं आती। इसके साथ ही जो मोटिलिटी होती है उसमें भी जो एक्टिव मोटिलिटी होती है, जो एक्टिव स्पर्म्स होते हैं जो कि, अ, रैपिड, रैपिडली एक्टिव होते हैं, वो उनकी काउंट काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जो स्लो, अ, मूव करने वाले, अ, हैं या फिर डेड हैं, इनएक्टिव हैं, उनका हमें कुछ भी फ़ायदा नहीं होता प्रेगनेंसी को लेकर। इसीलिए जो एक्टिव स्पर्म्स हैं जो रैपिडली फॉरवर्ड, अ, मूव करते हैं उनकी काउंट कम से कम 40 टू 50% होनी चाहिए टोटल काउंट के अकॉर्डिंगली। तो अगर ये दोनों पैरामीटर्स होते हैं तो उसके लिए फिर नॉर्मल प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम्स नहीं आती। अगर हाँ इससे कम अगर होती है, मान लो किसी के स्पर्म काउंट अच्छे हैं लेकिन मोटिलिटी 10-20% तक ही है, तो ऐसी कंडीशन में बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं प्रेगनेंसी अचीव करने में। और इन दोनों के लिए ही ट्रीटमेंट्स, Ayurvedic Treatments बहुत ही अच्छे से अवेलेबल हैं और पेशेंट बहुत ही अच्छे से 2 से 3 महीने में रिकवर होकर, मतलब अगर स्पर्म काउंट कम है या मोटिलिटी कम है, बहुत ही अच्छे से रिकवर होते हैं और उसके बाद में वो प्रेगनेंसी भी अचीव कर लेते हैं। पहले, अ, पेशेंट का पंचकर्मा के द्वारा जो भी कोई उनके वात पित्त कफ दोष के अकॉर्डिंगली जो भी दोष इम्बैलेंस है उसके अकॉर्डिंगली पंचकर्मा प्लान किया जाता है और साथ-साथ कुछ मेडिसिन उन्हें दी जाती हैं जो कि इन दोनों ही फैक्टर्स को बहुत ही अच्छे से बैलेंस आउट करती हैं, ठीक करती हैं और उसके बाद में फिर पेशेंट को प्रेगनेंसी के लिए कहा जाता है उनको। और इसके अलावा जो फैक्टर्स हम देखते हैं जो कि, अ, बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंस रखते हैं वो हैं कि मॉर्फोलॉजी कैसी है स्पर्म्स की, उसमें उनकी हेड, टेल ये किस तरह के हैं जो कि रिपोर्ट में दिया हुआ होता है। मॉर्फोलॉजी को देखते हैं, उसके अकॉर्डिंगली अगर वो बहुत ही ज़्यादा, अ, अगर किसी के हेड ठीक नहीं है, टेल ठीक नहीं है स्पर्म की, तो ऐसी कंडीशन में कई बार अगर पेशेंट को प्रेगनेंसी कंसीव हो भी जाती है तो वो मिस्ड एबॉर्शन की तरफ जाती है, यानी कि वो जाइगोट तो बन जाता है लेकिन वो फ्रूटफुल नहीं हो पाती प्रेगनेंसी, और या फिर कुछ कंजेनिटल आगे के प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं। तो बेटर है कि अगर ऐसी कोई कंडीशन आपके सीमन एनालिसिस में नज़र आए तो पहले आप उसकी ट्रीटमेंट लीजिए, ये भी ट्रीटेबल होती हैं चीज़ें। आपकी डाइट कंट्रोल के साथ में, पंचकर्मा थेरेपीज़ के साथ में आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर सीमेन में पस सेल्स या ब्लड सेल्स नज़र आते हैं, आरबीसीज नज़र अगर आते हैं, तो ये भी एक फैक्टर होता है जो कि प्रेगनेंसी को या इनफर्टिलिटी को है, Infertility को मतलब के लिए कॉजेबल रहता है या फिर प्रेगनेंसी नहीं होने देता। क्योंकि अगर पस सेल्स होंगे या आरबीसीज होंगे, that means कहीं ना कोई इन्फेक्शन है जिसकी वजह से स्पर्म्स को मतलब स्पर्म्स प्रॉपरली ग्रो नहीं करेंगे, प्रॉपरली एक्टिव नहीं रहेंगे, एंड then again फिर वो प्रेगनेंसी को अचीव करने में मुश्किल पैदा करेंगे। तो इसीलिए अगर ऐसा कुछ भी नज़र आता है, मान लो अगर आरबीसीज नज़र आ रहे हैं या उसमें पस सेल्स नज़र आ रहे हैं, तो पहले हमें उसकी ट्रीटमेंट करवा के उसके अकॉर्डिंगली सीमन कल्चर करा के कोई एंटीबायोटिक अगर यूज़ करना है तो वो दे सकते हैं। कुछ Ayurvedic ट्रीटमेंट्स हैं, अपने खाने पीने का आपने परहेज़ करना है, तो इन सब के अकॉर्डिंगली जब हम चलेंगे आगे तो फिर आपको ज़रूर ये भी प्रॉब्लम सॉल्व होकर आगे आप उसको ठीक कर सकते हैं Ayurvedic ट्रीटमेंट्स के साथ में। इसके अलावा फ्रक्टोज़ प्रेजेंट है कि नहीं सीमन में, ये भी देखना इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है।